7.2.4 विज्ञान बनाम धर्म। प्रबोधन के समर्थकों के विचार में धर्म मनुष्य को अंधविश्वासी, डरपोक और गुलाम बना देता है। उनका मानना था कि धर्म के नाम पर लड़ाइयाँ होती है और मनुष्य का खून बहाया जाता है। वे खास तौर से धर्म पर कैथोलिक चर्च के एकाधिकार के खिलाफ थे। उनका मानना था कि चर्च के एकाधिकार के कारण मनुष्य अपनी बुद्धि पर विश्वास न कर पुजारियों के चमत्कारिक कहानियों पर विश्वास करने लगे और उनकी कठपुतली बने। अधिकांश प्रबोधन चिंतक नास्तिक नहीं थे, बल्कि उनका प्रयास था कि ईश्वर का विज्ञान और स्वतंत्रता सम्मत आधार खोजें। उन्हें डर था कि नास्तिकता मनुष्य को नैतिकता से दूर ले जा सकती है। विज्ञान की मदद से विश्व के बारे में जो जानकारी प्राप्त हो रही है, वह इस बात का प्रमाण है कि सृष्टिकर्ता ईश्वर कितना महान है। लेकिन वे ईश्वर और धर्म को किसी व्यवस्था, संगठन या पुजारियों के हाथ नहीं सौंपना चाहते थे। 7.2.5 स्वतंत्रता। प्रबोधन के समर्थक व्यक्तिगत स्वतंत्रता में गहरी आस्था रखते थे और उनका मानना था कि लोगों पर अगर कोई कानून लागू करना है तो वह उनकी सहमति से ही हो सकता है। इस कारण वे हर तरह की गुलामी, गैर लोकतांत्रिक व्यवस्थाएँ और निरंकुशता के खिलाफ थे। लेकिन इसके बावजूद प्रबोधन के कई चिंतक तत्कालीन निरंकुश शासकों के निकट मित्र और सलाहकार थे। उनके प्रभाव से इन शासकों ने अपने राज्य में सुधार लाने का प्रयास किया। 7.2.6 प्रबोधन की आलोचना। जिस समय प्रबोधन आंदोलन अपने चरम पर था, उसी समय यूरोप में औद्योगिकरण के कारण प्रकृति का दोहन, प्रदूषण और मजदूरों का शोषण हो रहा था। राजनैतिक क्रांतियों के कारण पुरानी जीवन पद्धतियाँ नष्ट हो रही थी। उसी समय अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, भारत आदि देशों में जनजातियों में सादगी और भाईचारे का जीवन उन्हें देखने को मिला। जो लोग औद्योगिकरण के कारण त्रस्त थे, वे आधुनिक युग की आलोचना करने लगे और उसके साथ विज्ञान और बुद्धिवाद का भी विरोध करने लगे। रूमानी रोमांटिसिस्ट आंदोलन के दार्शनिक जैसे रूसो, कवि लॉर्ड बायरन और कलाकार प्रमुख थे। वे आधुनिक औद्योगिक युग की जगह एक कल्पित ग्रामीण जीवन जो प्रकृति के विनाश पर नहीं बल्कि उसके साथ सामंजस्य पर आधारित हो, की पैरवी कर रहे थे। वे तेज़ी से लुप्त हो रही लोक कला और संस्कृति को बचाना चाहते थे। जहाँ प्रबोधन ने दुनिया को समझने की विज्ञान की शक्ति का गुणगान किया, वहीं रूमानियों रोमांटिसिस्ट ने उन बातों पर ध्यान आकर्षित किया जिन्हें भावनाओं व एहसासों से ही समझा जा सकता था।
रोमानियों ने प्रबोधन के विकल्प में भारतीय, चीनी और जापानी संस्कृति और साहित्यों का सहारा और उनके अध्ययन पर ज़ोर दिया। इसके फलस्वरूप कालिदास जैसे संस्कृत कवियों की कृतियों का यूरोप भाषाओं में अनुवाद किया गया। कालिदास के नाटक शकुंतलम ने रूमानी साहित्यकारों को बहुत प्रभावित किया। रूमानी कलाकारों ने रेनासा से शुरू हुए यथार्थवाद को त्याग दिया और स्पष्ट आकृतियों की जगह धुंधलेपन, तूफानी वातावरण आदि पर ज़ोर दिया। उनके द्वारा दर्शाए गए लोग भी भयभीत या अचंभित लगते थे।